हमने आपको बताया था कि खेसारी जब पहली बार स्टूडियो में गाना गाने गए थे तब वो गाना नहीं गा पाए थे, क्योंकि उनकी आवाज फंस रही थी, सही से निकल नहीं रही थी, वो गाना नहीं गा पा रहे थे। ऐसे में उनको अपने साथ रखने वाले महेश परदेशी ने घी गर्म करके उनको पिलाया था ताकि उनकी आवाज खुल सके। तब खेसारी पहली बार गाना गा पाए थे। और जब खेसारी अपने पहले एल्बम के लिए रिकॉर्डिंग कर रहे थे उस वक्त खेसारी को मात्र आठ गाना रिकॉर्ड करने में तीन दिन लग गया था। वो अलग बात है कि आज खेसारी एक दिन में पंद्रह गाने भी रिकॉर्ड कर देते हैं, लेकिन उस वक्त की बात है जब खेसारी की करियर की शुरुआत हो रही थी। ये उस वक्त की बात है जब खेसारी स्टेज प्रोग्राम किया करते थे तो गुला व्यास की तरह गाना गाया करते थे। लेकिन जब पहली बार महेश परदेशी ने खेसारी को स्टूडियो में बुलाया और गाना गाने को कहा ताकि खेसारी का एल्बम लाया जा सके, तो खेसारी पहली बार स्टूडियो में फेल हो गए थे और नहीं गा पाए थे। और जब खेसारी के गले से आवाज नहीं निकल पा रही थी तो उनको आठ गाना रिकॉर्ड करने में तीन दिन का समय लग गया था। खैर, ये तो हो गई खेसारी के पहले एल्बम की बात, लेकिन हम आपको बता दें कि सिर्फ गाने में ही नहीं बल्कि खेसारी को अपनी एक नई फिल्म की डबिंग करने में भी छह दिन लग गया है। जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है कि खेसारी को भोजपुरी इंडस्ट्री में काम करते हुए भले ही पंद्रह से सोलह साल हो गए हैं, लेकिन हाल ही में खेसारी ने एक फिल्म की डबिंग की है और इस फिल्म की डबिंग करने में उनको छह दिन लगे हैं, जबकि खेसारी ने इससे पहले भी कई फिल्में की हैं। खेसारी तो एक दिन में कई बार तीन तीन फिल्मों की डबिंग एक साथ कर देते हैं। ऐसे में यहाँ एक सवाल ये हो सकता है कि आखिर वो कौन सी फिल्म है और उस फिल्म में क्या कुछ ऐसा खास है कि खेसारी को एक फिल्म की डबिंग करने में छह दिन लग गए, जबकि खेसारी की जीवन के अब तक की सबसे बड़ी और महंगी बजट वाली फिल्म तो संघर्ष टू है और उस फिल्म की डबिंग में भी इतना टाइम खेसारी को नहीं लगा था। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताते हैं कि संघर्ष टू के अलावा खेसारी के जीवन की ऐसी कौन सी फिल्म है जिसकी डबिंग में खेसारी को छह दिन लगा है। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। वैसे तो इन दिनों खेसारी की आने वाली नई फिल्म संघर्ष टू की चर्चा जोर शोर से है और संघर्ष टू के लिए तो अभी से ही सोशल मीडिया पर खूब माहौल बनाया जा रहा है। लेकिन हम आपको बता दें कि संघर्ष टू के बाद खेसारी लाल यादव की एक और बड़ी फिल्म रिलीज की जाएगी, जिस फिल्म का नाम है God Father. वैसे तो संघर्ष टू के अलावा खेसारी की कई सारी फिल्में एक साथ लाइनअप है जिसकी शूटिंग डबिंग पूरी हो चुकी है, प्री प्रोडक्शन का काम चल रहा है और काम पूरा होने के बाद बाकी की फिल्मों को भी रिलीज किया जाएगा। इनका पोस्टर इससे पहले आउट किया जाएगा, टीजर लाया जाएगा और ट्रेलर रिलीज किया जाएगा। लेकिन हाल ही में खेसारी ने मुंबई की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपने आने वाली नई फिल्म God Father के लिए कहा है कि संघर्ष टू के बाद मेरी एक और बड़ी फिल्म रिलीज की जाएगी जिस फिल्म का नाम है God Father. यही नहीं, खेसारी ने यह भी कहा कि God Father मेरी जिंदगी की पहली ऐसी फिल्म है जिसकी डबिंग में मुझे छह दिन लगे हैं। अब God Father में क्या कुछ ऐसा खास है, इस फिल्म की डबिंग करने में छह दिन क्यों लग गए, ये हम आपको बाद में बताएंगे। लेकिन फिलहाल आप God Father के बारे में ये जानिए कि ये फिल्म रत्नाकर कुमार के बैनर तले बन रही है। फिल्म God Father के डायरेक्टर पराग पाटिल है, यानी इस फिल्म के मेकर्स भी वही हैं जो संघर्ष टू के हैं। लेकिन इस फिल्म में खेसारी के साथ यामिनी सिंह रोमांस करते हुए नजर आने वाली हैं। बाकी आपको ये बता दें कि इस फिल्म की डबिंग करने में छह दिन इसलिए लग गया क्योंकि God Father फिल्म में खेसारी अलग अलग तीन किरदार में नजर आने वाले हैं। ये बात भी खेसारी ने खुद ही हाल ही में हुए मुंबई वाले प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है, जिसमें खेसारी ने बताया कि God Father में वो एक नहीं बल्कि तीन तीन अवतार में नजर आएंगे। एक किरदार में खेसारी युवा एक्टर की तरह नजर आएंगे, जिसमें वो हैंडसम हंक की तरह दिखेंगे। वहीं दूसरे किरदार में खेसारी लाल यादव एक पिता के कैरेक्टर में दिखेंगे और तीसरे किरदार में खेसारी पागल की तरह नजर आएंगे, जैसे कि वो अपनी फरिश्ता फिल्म में नजर आए थे। यानी God Father में भी खेसारी का एक ऐसा रूप दिखेगा जिसमें एक लड़का है जो बड़ा तो हो गया है लेकिन उसके पास दिमाग नहीं है, सोचने समझने की क्षमता नहीं है और वो बड़े होने के बावजूद भी बच्चों की तरह हरकत करता है। और इन्हीं तीनों किरदारों की डबिंग पूरी करने में खेसारी को छह दिन लग गए। जबकि खेसारी लाल यादव भोजपुरी की वो हिट मशीन है, वो ट्रेंडिंग स्टार हैं जो एक फिल्मों को मात्र तीन या चार घंटे देते हैं, लेकिन खेसारी ने अपनी आने वाली नई फिल्म God Father को कुछ घंटे नहीं बल्कि छह दिन में उसकी डबिंग पूरी की है, ताकि फिल्म में कहीं से कोई चूक न रह जाए। बाकी आपको बता दें कि इस फिल्म की कहानी प्राण ने लिखी है और इस फिल्म के डीओपी आर आर प्रिंस और पीआरओ रंजन सिन्हा है। इस फिल्म को टेक्नीशियन फिल्म फैक्ट्री के बैनर तले बनाया गया है, जिसमें प्रोड्यूसर ने दिल खोल कर अच्छा खासा खर्चा किया है। बाकी वही फिल्म है जिसको संघर्ष टू के बाद रिलीज किया जाएगा। बाकी इस फिल्म से जुड़ी कोई भी नई जानकारी, कोई नया अपडेट सामने आएगा तो हम आपको जरूर बताएंगे। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो में, तब तक मुझे इजाजत दीजिए। धन्यवाद।